अस्सलाम वालेकुम, गुड मॉर्निंग, कैसे हैं आप सब? तो आज हम लोग कुछ mixed बैग यानी कुछ आ, साइंस का कुछ इस तरह का क्वेश्चन जो कि ऑब्जेक्टिव टाइप है उसको हम लोग आज सॉल्व करते हैं ताकि ये पता चले कि आप लोगों को क्या क्या मतलब आप लोगों को अभी तक आप लोगों ने साइंस में पढ़ा है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। इसमें एक क्वेश्चंस होंगे और उसके चार ऑप्शन होंगे और आपको बताना है कि इसका सही आंसर कौन सा है, कौन से नंबर का ऑप्शन जो है वो इसका सही है। तो मैं आपको चार ऑप्शन दूंगी और इससे आप लोगों का पता चलेगा कि आप लोगों ने जो भी पढ़ाई किया है वो आप लोगों ने उसमें से कितने का आप आंसर दे सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है, after pollination the dash develops and become seed. इसके चार ऑप्शन है, बड, एंथर, स्टिग्मा और या ओव्यूल। क्वेश्चन आपको एक बार समझा देते हैं कि पॉलिनेशन के बाद कौन सा पोर्शन सीड बनता है। आप क्वेश्चन समझ गए, आपने पॉलिनेशन चैप्टर पढ़ा होगा। तो फर्टिलाइजेशन के बाद कौन सा पोर्शन फ्लावर का सीड बनता है? चलिए आंसर क्या होगा इसका? बड होगा, एंथर होगा, स्टिग्मा होगा कि ओव्यूल होगा? तो मैं आपको इसका आंसर बता देती हूँ। आंसर होगा इसका ओव्यूल, क्योंकि जब फर्टिलाइजेशन हो जाता है किसी भी फ्लावर में तो उसके बाद जो ओव्यूल होता है वो सीड बनता है और ओवरी जो होती है वो फ्रूट बनता है। तो इससे हम इसलिए हम लोग ऐसा बोल सकते हैं, the ripen the ripen ovary is known as fruit and the ripen ovule is known as seed. तो इसको याद रखिए। तो क्या होगा आंसर इसका? होगा ओव्यूल। ओव्यूल ही जा कर के बाद में सीड बनता है, ठीक है ना। चलो अब हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। The north pole of one magnet dash the north pole of another magnet. अगर हम लोग एक मैग्नेट का नॉर्थ पोल लेते हैं और दूसरे मैग्नेट का नॉर्थ पोल लेते हैं, दोनों को आपस एक दूसरे के सामने रखते हैं तो क्या होता है? अट्रैक्ट होता है, ज्वाइन करता है, रिपेल होता है, ये ऑल ऑफ these. जब हम लोग दोनों मैग्नेट का सेम पोल एक दूसरे के सामने रखते हैं तो वो रिपेल करता है, यानी दूर भागता है। लेकिन जब हम लोग एक मैग्नेट का एक साउथ पोल रखते हैं और एक दूसरे मैग्नेट का नॉर्थ पोल रखते हैं तो वो अट्रैक्ट करता है, यानी ऑपोजिट पोल्स अट्रैक्ट करता है और सेम पोल रिपल्स करता है। तो इसका आंसर होगा रिपल्शन। समझ में आ गया ना, रिपल। अच्छा, थर्ड क्वेश्चन है, the sure test of magnetism is. Magnet का अगर हम लोग टेस्ट करते हैं, कोई मैग्नेट दे रहे हैं तो अगर हम उसे टेस्ट करना है कि वाकई में ये मैग्नेट है कि नहीं है, तो उसे हम लोग किस तरह से टेस्ट करते हैं? तो इसके ऑप्शंस हैं रिपल्शन, अट्रैक्शन, अट्रैक्शन और रिपल्शन या ऑल ऑफ this. तो किसी भी मैग्नेट को टेस्ट करने के लिए जो सबसे इम्पॉर्टेंट टेस्ट होता है वो रिपल्शन। अगर वो एक दूसरे के भाग रहा है सेम पोल, तो आप समझ जाइए कि जो मैग्नेट है उसमें ये दोनों ही मैग्नेट है, दोनों का सेम पोल है और ये एक दूसरे से दूर भाग रहा है, ठीक है ना। और फिर आप एक पोल लाइएगा तो वो अट्रैक्ट करेगा और दूसरा साइड का रिपल करेगा। तो किसी भी मैग्नेट के टेस्ट करने के लिए उसमें repulsion, repulsion is the best testing of magnetism. अब आ जाइए wrist and ankles have joint. आपके बॉडी में 206 बोन्स होते हैं, तो कहाँ पर कैसे कैसे बोन्स होते हैं ये आपने पढ़ा होगा, pelvic girdle, pectoral girdle, skull, बहुत सारे बोन्स होते हैं ना। तो ये जो रिस्ट और एंकल बोन है ये आपका कौन सा ज्वाइंट है? बॉल एंड सॉकेट ज्वाइंट है कि ये आपका हिंज ज्वाइंट है कि ग्लाइडिंग ज्वाइंट है या पाइवट ज्वाइंट है? तो रिस्ट और एंकल, यानी रिस्ट हो गया कलाई और एंकल हो गया जो नीचे एंकलेट जहाँ पर पहनते हैं पायल, वहाँ पर किस तरह के जॉइंट्स रहते हैं? वहाँ पर आपका ग्लाइडिंग जॉइंट रहता है। कैसा जॉइंट रहता है? ग्लाइडिंग जॉइंट। आपको होता है ना ball and socket joint, hinge joint जो कि एक तरफ ही निकलता है, और तो इसका आंसर हुआ ग्लाइडिंग जॉइंट। अब है एक और question, speed of light is, light की स्पीड कितनी होती है? तो इसमें है 3 lakhs kilometre per second, 3000 metre per second, 300 metre per second. तो कितनी होती है? तो लाइट की जो स्पीड होती है वो 3 लाख किलोमीटर पर सेकंड, मतलब एक सेकंड में वो 3 लाख तक का कवर करती है ना। अब एक और क्वेश्चन है, जब आपने लीफ देखते होंगे तो लीफ आपको दो तरह के नज़र आते हैं, एक होता है पैरेलल विनेशन और एक होता है रेटिकुलेट विनेशन। तो वेन्स जो होते हैं, किसी भी पत्ते में जो वेन्स होते हैं उनके अरेंजमेंट को वो किस तरह का, एक तो जाली जाली जैसा होता है, एक बिल्कुल बराबर बराबर होता है ना, मतलब उसकी जो शिराएँ होती हैं पत्तों की, तो उस प्रोसेस को हम लोग क्या बोलते हैं? The arrangement of the leaf is called, क्या बोलते हैं? विनेशन बोलते हैं, स्टोमेटा बोलते हैं, पेट्योल बोलते हैं या नॉर्थ नन ऑफ this बोलते हैं। तो लीफ के जो विनेशन होता है, लीफ का जो अरेंजमेंट होता है, जो उसके किसी भी पत्ते के अंदर जो वेन्स, जो वेन्यूल्स होते हैं, जो पेट्यूल से निकलते हैं, उसके अरेंजमेंट को हम लोग क्या बोलते हैं? विनेशन। क्या बोलते हैं हम लोग उसके अरेंजमेंट को? विनेशन।
हमारे बॉडी से जो जो स्वेट निकलता है, यानी जो पसीना निकलता है, ताकि जो हमारे बॉडी से जो किस प्रोसेस से जो पसीना निकलता है, फिर बाद में हमें ठंडक लगती है। Sweat from our body dashes to keep our cool. हमारे बॉडी को कैसे कूल रखती है, कौन से प्रोसेस से? एवोपरेशन से, कंडेंसेशन से, सब्लिमेट से या नन ऑफ these? तो सब्लिमेशन से। अब आपका एक क्वेश्चन और है, लूनर एक्लिप्स जो है वो किस कब होता है? Occurs only on a lunar eclipse कब अकर होता है? तो या ये फुल मून के half moon, none of these या न्यू मून। तो लूनर एक्लिप्स जब भी होता है वो फुल मून के दिन ही आपको चांद ग्रहण लगता है। चांद ग्रहण तभी लगेगा जब फुल मून होगा। तो ये दस क्वेश्चन है जो कि आप मिक्स्ड बैग हुआ, यानी कि बहुत सारे क्वेश्चन इसको मैंने आपको समझा दिया है और ये बहुत छोटी छोटी चीज़ें आपको याद होनी चाहिए। इसी तरह से है आपका एक क्वेश्चन और है, which of these protects the brain? Brain को कौन सा हड्डी प्रोटेक्ट करता है? कार्टिलेज, स्कल, स्पाइन या वर्टिब्रा। तो ब्रेन को जो भी प्रोटेक्ट करता है, ताकि ब्रेन तो बहुत सॉफ्ट और डेलिकेट ऑर्गन होता है, उसको प्रोटेक्ट करने के लिए अगर उसके अंदर थोड़ा सा भी डैमेज हो जाएगा तो पूरा आदमी एबनॉर्मल हो जाता है। तो ब्रेन बहुत डेलिकेट ऑर्गन है उसको, और सॉफ्ट ऑर्गन होता है, उसको कवर करने के लिए उसके चारों ओर स्कल रहता है, एक हड्डी रहती है जिसे हम लोग स्कल बोलते हैं। तो और ताकि वो उसको प्रोटेक्ट करता है, है ना, ताकि ब्रेन को अगर गिर भी जाओ तो वो सॉफ्ट पार्ट डैमेज नहीं हो, इसलिए उसको ब्रेन को कवर करने के लिए एक प्रोटेक्शन, प्रोटेक्शन लेयर होता है, प्रोटेक्टिव लेयर होता है स्केलेटन का, जिसे हम लोग क्या बोलते हैं, स्कल। तो आज के लिए बस इतना ही। ये टेन क्वेश्चन है जो कि ऑब्जेक्टिव टाइप है और स्टैंडर्ड सिक्स के लिए बहुत ही इम्पॉर्टेंट है। तो आज के लिए बस इतना ही। फिर हम आपको मिक्स्ड बैग लेके फिर किसी दिन आपको टेन क्वेश्चंस लेके आएंगे जो कि आप गेस की सुनिएगा, समझिएगा और आपके को बहुत हेल्प करेगा ये छोटी-छोटी चीज़ें, छोटी-छोटी साइंस के बारे में अच्छी-अच्छी ये इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस। तो ठीक है, अल्लाह हाफिज़, टेक केयर।